आज से एक हफ्ता पहले मैंने अनबॉक्स किया था Realme के Narzo 10 को और मैंने वहाँ पे बताया था कि मैं इसका एक इन डेप्थ रिव्यू करने वाला हूँ एक सप्ताह के यूज करने के बाद कि मेरा क्या इस पे पर्सनल ओपिनियन होगा कि ये फ़ोन आपको परचेज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। और इसी के लिए मैं इस वीडियो को आज यहाँ पे शूट करने जा रहा हूँ और इसके लिए मैंने कुछ प्रोज एंड कॉन्स मैंने यहाँ पे लिख लिए हैं अपने नोट में और उसको मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं आपके लिए हमेशा इस तरह के अनबॉक्सिंग, रिव्यू और टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियोज लेके आते रहता हूँ। तो विदाउट फर्दर टाइम को वेस्ट किए क्विकली हम स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को। Hey lovely people, this is ShaunitNishant and welcome back to the channel. जैसा कि मैंने बताया है, आज हम यहाँ पे रिव्यू करने वाले हैं Realme के Narzo 10 के, और इसको मैंने एक सप्ताह यूज कर लिया है और इसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें इसके, इसके बारे में हम प्रोज एंड कॉन्स के साथ बात करने वाले हैं, लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कुछ अपने एक्सपीरियंस की जो मैंने एक सप्ताह यूज करने के बाद इसको फील किया है। तो यहाँ पे जो इसका डिज़ाइन है वो पीछे में आपको पॉलीकार्बोनेट देखने को मिल जाता है। इसका बेसिक ओवरव्यू मैं आपको यहाँ पे नहीं दूंगा, उसको अगर आपको देखना है तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा मैं, और आप इस वीडियो का मतलब इस मोबाइल का आप अनबॉक्सिंग मेरे चैनल पे देख सकते हैं। इसका मैंने अनबॉक्स भी किया था जिसमें मैंने इसके बेसिक ओवरव्यू के बारे में बात किया था। तो यहाँ पे बस मैं इसका एक इन डेप्थ रिव्यू कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैंने जैसा कि बताया, यहाँ पे आपको पॉलीकार्बोनेट बैक दिया गया है, जिसके कारण जो इसका पीछे में आपको फिंगरप्रिंट मैग्नेट देखने को मिलता है ग्लास में, वो देखने को नहीं मिलता है। और ओवरऑल इसका वेट है ये 200 ग्राम्स के अप्रॉक्स है। तो इसको मैंने हालांकि प्रोज के सेक्शन में रखा है, लेकिन इसका जो वेट बैलेंस है वो काफ़ी अच्छा किया गया है और इन हैंड फील जो है सो काफ़ी अच्छा है। तो अगर हम बात करें इसके प्रोज एंड कॉन्स की, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसके प्रोज की। तो प्रोज में जो सबसे मैंने मेन में रखा है वो है इसकी 128 गीगाबाइट का इसमें जो आपको स्टोरेज देखने को मिल जाता है। बेसिकली इस रेंज का जो भी फ़ोन होता है उसमें जो आपको स्टोरेज देखने को मिलता है वो होता है सिक्सटी फोर जी बी का। और जैसे जैसे टाइम टू टाइम वेरी कर रहा है, वैसे पहले के जो मोबाइल होते थे उसमें फोर जी बी भी लगभग आज से छः सात पहले इनफ हुआ करता था, लेकिन अब जैसे जैसे ऐप का साइज इंक्रीज कर रहा है तैसे तैसे जो स्टोरेज है उसकी कैपेसिटी काफ़ी ज़्यादा होती है। और आप MicroSD card इंसर्ट तो कर लेते हैं, लेकिन उससे के थ्रू आप जो इंटरनल कुछ एप्लीकेशन वगैरह है उसको एम आई और रियलमी वगैरह का फ़ोन में आप उसको ऐप में नहीं कन्वर्ट कर सकते, और करते भी हैं अगर आप तो वो कभी कभी उसमें आपको प्रॉब्लम देखने को मिल जाता है। तो अगर जो इंटरनल मेमोरी है वो काफ़ी अगर आपको मिल जाए तो काफ़ी ज़्यादा ये बेनिफिट करता है। तो यहाँ पे आपको वन ट्वेंटी एट जी बी की स्टोरेज मिलने देखने को मिल जाती है और ट्वेल्व थाउजेंड के रेंज में ये ओनली फ़ोन है जिसमें आपको one twenty eight G B phone storage देखने को मिलती है अभी जी एस टी बढ़ने के बाद से। उसके बाद सेकंड चीज़ जो मुझे इसमें देखने को मिला, यहाँ पे जो आपको Processor देखने को मिल जाता है वो है Helio G eighty, जैसा कि मैं आपको यहाँ पे दिखा भी देता हूँ, या जैसे कि आप देख भी सकते हो यहाँ पे मेंशन किया गया है, ऊपर बॉक्स के ऊपर ही इसको हाईलाइट किया गया है, Helio G80 यहाँ पे Processor देखने को मिल जाता है। और उसके बाद अगर हम बात करें इसमें गेमिंग परफॉर्मेंस वगैरह की, तो मैंने गेम खेला है, चूँकि ये गेमिंग रिव्यू नहीं है इसलिए मैं यहाँ पे गेम खेल के आपको नहीं दिखा रहा हूँ। और स्पेशली मैंने मैं शूट करके थोड़ा डालता भी चूँकि मेरे एरिया में फ्लड है इसलिए जो कि नेट कनेक्टिविटी है उतनी सही नहीं है, इसलिए मैंने खेला है। लेकिन यहाँ पे वाईफाई कनेक्टिविटी है नहीं और जो मोबाइल डाटा नेटवर्क है यहाँ पे हम नहीं खेल सकते हैं, तो इसके लिए मैंने यहाँ पे इंक्लूड नहीं किया उसके फुटेज को। लेकिन गेमिंग में मैंने पबजी प्ले किया था और बेसिकली काफ़ी रिव्यू में मैंने देखा था इसमें, नहीं काफ़ी लोग ये बताते हैं कि इसमें आपको थोड़ा सा लैग देखने को मिलता है। लैग जो है सो इतना माइनर है कि आपको पता नहीं चलेगा, मीन्स कि गेम आपको परफॉर्मेंस अच्छा मिल जाएगा इस प्राइस ब्रैकेट में अगर बात करें हम तो। उसके बाद अगर हम इसका डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पे आपको 6.5 इंच का डिस्प्ले इसमें आपको देखने को मिल जाता है, जो कि एक, चूंकि अब लोग वीडियो वगैरह देखते हैं, यूट्यूब वगैरह देखते हैं, नेटफ्लिक्स वगैरह देखते हैं, तो उसके लिए सही साइज है। और जो इसका जो चौड़ाई है, विड्थ है, वो लेंथ के मुकाबले काफ़ी अच्छा है, इसको मेंटेन किया गया है। वहीं अगर हम बात करें हैंड्स ऑन फील, जिसके जिसका मैं पहले बता चुका हूँ कि हाथ में लेने का मेरे पास Asus Zenfone 5Z भी है, जो कि एक फ्लैगशिप फ़ोन है Asus का, अब नहीं है, मतलब लगभग मैंने 2017 के अप्रॉक्स में लिया था या 18 में, तो काफ़ी फ्लैगशिप फ़ोन है ये। लेकिन जो इन हैंड फील है इस फ़ोन का भी काफ़ी अच्छा है। मैंने इसको थर्टी थ्री थाउजेंड में लिया था और ये मात्र बारह हज़ार का फ़ोन है, लेकिन हैंड इन हैंड फील काफ़ी ही अच्छा है। उसके बाद जैसे कि मैं पहले ही बता चुका हूँ कि इसका जो वेट है वो 200 ग्राम्स के अप्रॉक्स है, मतलब कि वेट काफ़ी बल्कि है फ़ोन, लेकिन फिर भी इसका जो डिवाइड किया गया है पॉलीकार्बोनेट होने के कारण या जिस भी कारण, मतलब इसका जो वेट बैलेंस किया गया है वो काफ़ी ही अच्छा किया गया है। उसके बाद जो मैंने इसमें आगे का जो प्रोज में रखा है उसमें आपको dedicated micro SD card slot देखने को मिल जाता है। हालांकि अब ये काफ़ी फ़ोन में आपको micro SD card dedicated slot देखने को मिल जाता है, लेकिन यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, तो इसको आप प्रोज सेक्शन में देख सकते हैं। वहीं अगर हम लास्ट इसके प्रोज की बात करें, इसके अलावा भी काफ़ी प्रोज है, लेकिन मैंने जो कंसिडर किया है लगभग सात दिन यूज करने के बाद, उसमें इसका प्राइस पॉइंट इस ब्रैक प्राइस ब्रैकेट में आपको one ten to eight G B का स्टोरेज, हालांकि जीएसटी अगर नहीं आता, जीएसटी में इंक्रीज नहीं होता प्राइस में, देन इसका जो प्राइस था वो और एक हज़ार से पंद्रह सौ कम हो सकता था, लेकिन यहाँ पे प्राइस पॉइंट जो है सो मेरे समझ से काफ़ी अग्रेसिव है और ठीक ठाक प्राइस है। इस प्राइस ब्रैकेट में आपको one twenty eight G B storage देखने को नहीं मिलता है। और मेरे अकॉर्डिंग अगर आप एक नॉर्मल यूजर है तो आपको काफ़ी ज़्यादा इश्यू देखने को नहीं मिलने वाला है। सेवन ट्वेंटी पी पिक्सल आगे हम कॉन सेक्शन में इसकी बात करते हैं। तो अब अगर बात कर ले इस फ़ोन के हम कॉन्स की, जैसा कि मैंने नोट बना रखा है, तो इसमें one twenty eight G B storage तो दिया गया है, लेकिन इसमें जो स्टोरेज टाइप दिया गया है वो है आपको ई एम एम सी, स्टोरेज टाइप, जिसका मैक्सिमम जो रीड राइट स्पीड होता है, मतलब कि ये एक वन वे टेक्नोलॉजी इसमें यूज किया जाता है, जिसमें कि आप अगर रीड होता है तो राइट नहीं होता है और राइट होता है तो रीड नहीं होता है। और इसका जो मैक्सिमम स्पीड है वो टू जी बी पर सेकेंड पे है। और अगर हम इसके अलावा जो बेसिकली फ़ोन में आप अभी देखने को मिलता है वो U F S two point O है, जिसका जो स्पीड होता है वो four to five G B per second देखने को मिल जाता है। तो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट देखने को मिल जाता है। इसके कारण जो हाई एंड यूजर है उसको उनको थोड़ा लैग देखने को मिल सकता है। हालांकि मुझे कोई बहुत ज़्यादा अगर नॉर्मल यूजर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखे तो इसमें डिफरेंट इसके थ्रू देखने को नहीं मिला है। सेकेंड जो मैंने यहाँ पे कॉन रखा है इसका वो है इसका यूजर इंटरफेस। यहाँ पे यूजर इंटरफेस में जो बहुत सारे ऐप है वो यहाँ पे जिसका कि कोई मतलब नहीं है उस तरीके का ऐप यहाँ पे देखने को मिल जाता है। जैसा कि हम बात करें रियलमी के कुछ ऐप्स के बारे में, उसके बाद हेलो ऐप वगैरह तो अनइंस्टॉल हो जाता है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा इसमें जो थीम सेटिंग वगैरह है इसमें डिसेबल करने का कोई ऑप्शन नहीं होता। जैसे सैमसंग वगैरह का फ़ोन में होता है कि आप उसको डिसेबल कर सकते हैं सेटिंग से, लेकिन यहाँ पे डिसेबल पढ़ने करने का कोई ऑप्शन नहीं है। तो इसमें आपको कुछ ब्लॉटवेयर देखने को मिल जाता है। हालांकि कोई ऐड इसमें देखने को नहीं मिलता है। आप ऐड को फ़ोन को बूट करते समय ही अगर वहाँ पे सेलेक्ट कर देते हैं तो आपको कोई ऐड देखने को नहीं मिल मिलता है। लेकिन यहाँ पे अगर इसका जो ब्राउजर है आप उसको अगर यूज करते हैं तो वहाँ पे आपको कस्टमाइज्ड ऐड ऐड एम आई की तरह देखने को मिल जाता है। उसके बाद अगर मैं तीसरे कॉन की बात करूँ यहाँ पे, तो इसमें आपको यहाँ पे जो एज है वो काफ़ी देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पे कोई फिजिकल एलईडी लाइट नहीं दी गई है। इसके अलावा अगर आप बात करें Redmi 8 Pro के इसी के प्राइस ब्रैकेट में है ऑलमोस्ट, तो वहाँ पे आपको एक फिजिकल एलईडी लाइट देखने को मिल जाती है। तो उससे काफ़ी टाइम क्या होता है कि आपको कोई नोटिफिकेशन आता है तो उसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, तो वो यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलता है। उसके बाद अगर हम बात करें चार्जिंग, यहाँ पे 18 वाट का चार्जर दिया गया है जो कि आपको बॉक्स के साथ देखने को मिल जाता है, लेकिन यहाँ पे आपको जो चार्जिंग का स्पीड है वो काफ़ी ज़्यादा फास्ट नहीं है। इसमें आपको चार्ज करने में जो टाइम लगता है, मतलब कि जो जीरो से लेके और लगभग 70-80% तक जो चार्ज होता है वो थोड़ा फास्ट होता है, और उसके बाद बैटरी को सेव करने के लिए, बैटरी का जो एफिशिएंसी है उसको बढ़ाने के लिए जो चार्जिंग स्पीड है वो काफ़ी स्लो हो जाता है। और ओवरऑल ऑलमोस्ट चार्ज होने में, जैसे कि मेरे इस फ़ोन में थर्टी थ्री हंड्रेड एम एच की बैटरी है और इसको चार्ज होने में एक घंटे इकतीस मिनट का वक्त लगता है, लेकिन इस फ़ोन को चार्ज करने में आपको दो घंटे से ऊपर का समय लग जाता है। तो ये मुझे थोड़ा सा बेहतर नहीं लगा, थोड़ा सा और फास्ट होता चार्जिंग तो काफ़ी ज़्यादा ये इफेक्टिव हो जाता। उसके बाद अगर हम बात करें तो जैसा कि मैं पहले ही बता चुका हूँ, यहाँ पे आपको HD+ Display देखने को मिल जाता है, जिसका कि रेजोल्यूशन 720 पिक्सल्स है। तो आप अगर कोई वीडियो देखते हैं यूट्यूब वगैरह पे या नेटफ्लिक्स पे या किसी भी वीडियो साइट पे, तो यहाँ पे आपको ये आप, आपके फ़ोन में भी कोई वीडियो है टेन एटी पी पे, तो उसको आपको 720 पे ही ये वीडियो प्ले करेगा। हालांकि नॉर्मल यूजर के लिए ये कुछ देखने को नहीं मिलेगा, इसमें कुछ डिफरेंट देखने को नहीं मिलता है। लेकिन हाँ, अगर कुछ आप हाई एंड यूजर की बात करें तो यहाँ पे आपको थोड़ा बहुत इशू देखने को मिल जाएगा। हालांकि पर्सनली मैं इनको इसको ज़्यादा मायने नहीं दूंगा, चूँकि 720 पिक्सल्स इसका चूँकि डिस्प्ले है, इसलिए जो बैटरी बैकअप है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये हो गई इसके बैटरी की बात। अब अगर हम बात करें यहाँ पे तो इसमें मुझे एक और चीज़ पसंद नहीं आया कि इसमें आपको तीन वेरिएंट देखने को मिल जाता है। एक है डैट ग्रीन, एक है डैट ब्लू और एक है डैट वाइट, जो कि मेरे पास वेरिएंट है। तो इसमें काफ़ी लोग फ़ोन ब्लैक कलर का पसंद करते हैं, लेकिन इसमें आपको ब्लैक कलर को भी देखने को नहीं मिलता है। तो जो ब्लैक लवर होते हैं या जो इस टाइप के जो नॉर्मल कलर पसंद करते हैं उनके लिए सिर्फ एक ऑप्शन मिल जाता है व्हाइट का। चूँकि अगर यंग एज के लोग हैं तो ब्लू ग्रीन यूज कर सकते हैं, लेकिन ऐसे थोड़ा सा वो मुझे पर्सनली ग्रीन जिसका काफ़ी ऐड किया गया है, लेकिन मुझे पर्सनली पसंद नहीं आया, इसलिए मैंने भी व्हाइट ही परचेज किया और इसको मैंने पर्सनली यूज करने के लिए परचेज किया है। उसके बाद यहाँ पे आपको जो सबसे लास्ट इसका जो कॉन मुझे लगा वो ये लगा कि इसका जो वॉल्यूम बटन है ये आपको राइट हैंड साइड नहीं दिया गया है। काफ़ी टाइम क्या होता है कि आप फोटो क्लिक करते हैं तो इस तरीके से अगर फोटो क्लिक करते हैं तो इस साइड में होने के बाद, मतलब कि इसके राइट हैंड साइड में होने के बाद आप क्लिक फोटो सही तरीके से कर पाते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको चूंकि इसके लेफ्ट हैंड साइड में दिया गया है वॉल्यूम रॉकर की, मतलब वॉल्यूम अप एंड डाउन की, तो इसके कारण आप जो फोटो है वो सही से, हालांकि आपको जो हैबिट हो जाएगा तो आप कर सकते हैं, लेकिन मुझे पर्सनली इसमें थोड़ा दिक्कत हो रहा है। तो अगर ये राइट हैंड साइड में होता तो मेरे समझ से ज़्यादा बेहतर होता। तो ये सब था कुछ प्रोज एंड कॉन्स जो मैंने वन वीक यूज करने के बाद देखा है और इसको मैंने समअप किया आपके लिए। और फिर भी अगर आपको कुछ क्वेरी रह जाता है तो फ़ोन मेरे पास रहने वाला है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। और ओवरऑल अगर बात करें मेरे ओपिनियन की आपको ये फ़ोन परचेज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, तो मैं यहाँ पे ये बोलूँगा कि अगर आप एक नॉर्मल यूजर हैं देन आपके लिए ये सारे जो मैंने कॉन्स बताया है वो ज़्यादा मैटर नहीं करेगा। लेकिन अगर आप एक वीडियो स्पेसिफिक यूजर है जो कि वीडियो देखना काफ़ी पसंद करते हैं फ़ोन पे, तो आपको ये फ़ोन कंसिडर नहीं करना चाहिए या आपको खुद डिसाइड करना चाहिए। मैंने यहाँ पे बता दिया कि आपको किस तरीके का यह देखने को मिलता है और इस तरीके से आप खुद डिसाइड कर सकते हैं। कैमरा की बात करें तो कैमरा मुझे ट्वेल्व थाउजेंड के फ़ोन के अकॉर्डिंग सही लगा, लेकिन डिसेंट फोटो कैमरा आप बोल सकते हैं इसे, मतलब कि बहुत अच्छा आप इसे नहीं बोल सकते हैं परफॉर्मेंस, और बहुत ख़राब भी नहीं बोल सकते हैं। मतलब कैमरा जो है सो एवरेज, हालांकि इसमें आपको 48 मेगापिक्सल का एक कैमरा देखने को मिल जाता है। उसके बाद अनदर कैमरा जो मिलता है वो 8 मेगापिक्सल का मिलता है, और दो जो माइक्रो और एक नाइट जो कैमरा है वो आपको टू टू मेगापिक्सल का देखने को मिलता है। तो जो दो कैमरा है वो मेरे समझ से मार्केटिंग गिमिक है क्वाड कैमरा सेटअप यूज करने का, तो उसके लिए यूज किया गया है। तो कैमरा जो है सो मुझे मतलब कि एवरेज लगा देखने को, और बाकी सब चीज़ों के बारे में मैं ऑलरेडी बात कर चुका हूँ। अब मैं अपने ओपिनियन के बारे में जैसे मैं बता रहा था, कैमरा का मैंने बता दिया। तो ओवरऑल ये मैं बोल सकता हूँ कि अगर आप गेमिंग करना पसंद करते हैं तो यहाँ पे आपको, जैसा मैं पहले ही बता चुका हूँ कि यहाँ पे आपको हेलियो का जी एटी Processor यूज किया गया है, जो कि काफ़ी नया Processor है और स्पेशली गेमिंग के लिए डिजाइन किया गया है। तो ये गेमिंग सेंट्रिक जो भी लोग हैं उनके लिए, और 720 पिक्सल्स पे है तो उससे कोई ज़्यादा डिफरेंट देखने को नहीं मिलता है। लैगिंग जो है सो काफ़ी कम है और ये आपको पता भी नहीं चलेगा मेरे समझ से।
तो आप गेमिंग सेंट्रिक अगर है तो आप इस फ़ोन को कंसिडर कर सकते हैं। इवन आप एक नॉर्मल यूजर है तो ये फ़ोन कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि बैटरी जो है सो इसका बैकअप काफ़ी अच्छा है। फास्ट चार्जर आपको बॉक्स के साथ देखने को मिल जाता है। हालांकि हेडफोन भी अगर इसमें इंक्लूड होता तो और भी ज़्यादा अच्छा होता, जो कि इसमें देखने को नहीं मिलता है। तो ये ओवरऑल मेरा ओपिनियन हो गया कि आप किस तरीके का यूजर हैं, आपको इस पर डिसाइड करना चाहिए। और बाकी मेरा इसका अनबॉक्सिंग आप देख सकते हैं और भी वीडियोस देख सकते हैं। और मैंने इसमें कुछ सैम्पल शॉट भी मैं अब कैमरा का यहाँ पे इंक्लूड कर देता हूँ, और उस सैम्पल शॉट को भी देख के आप कैमरा सेंट्रिक अगर यूजर है तो आप देख के और खुद डिसाइड कीजिए कि आपके लिए ये फ़ोन कैसा है। अगर बात करें इसके स्पीकर की, तो स्पीकर जो क्वालिटी है वो भी ठीक ठाक है, बहुत ज़्यादा लाउड नहीं है तो बहुत ज़्यादा कम भी नहीं है। तो ओवरऑल ये मेरा ओपिनियन है, आप इसमें खुद डिसाइड कीजिए कि आपको ये फ़ोन परचेज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। मैंने अपना ओपिनियन आपको दे दिया। ओवरऑल मैं फिर से एक बार रिक्वेस्ट करूंगा कि आप अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और डेफिनेटली आपके कोई क्वेरी है तो अपने कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं मेरे आने वाले किसी नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.